Hello friends, welcome back my YouTube channel. चलिए आज हम बात करते हैं एक नए टॉपिक का। जैसे कि आप देख रहे हैं हमारा एक नया टॉपिक है लवक एंड इंग्लिश में बोलते हैं प्लास्टिड। जैसे कि आप देख रहे हैं गाइस कि लवक एंड प्लास्टिड, इससे हमारे क्वेश्चन बहुत सारे बनते हैं और इससे हमारे क्वेश्चन बहुत सारे पूछे जाते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आप सभी का एग्ज़ाम अभी एन टी पी सी का एग्ज़ाम आ रहा है, तो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो इसमें बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे I hope, ठीक है। तो चलिए मैं आपको इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन एंड कुछ टॉपिक बताती हूँ। तो चलिए देखिए, जैसे कि मैं आपको लवक एंड प्लास्टिड में बताऊंगी लवक के प्रकार, लवक की कार एंड लवक के आकार एवं आकृति के बारे में। चलिए, जैसा कि हमारा क्वेश्चन है लवक, ठीक है। लवक क्या होता है चलिए देखते हैं। देखिए गाइस, लवक जो हमारा होता है वो पादप कोशिकाओं के कोशिका द्रव में पाए जाने वाले गोल अंडाकार रचना है। इनमें पादपों के लिए महत्वपूर्ण रसायनों का निर्माण होता है, जो क्लोरोप्लास्ट नामक हरे रंग के लवक में जीव जगत की सबसे महत्वपूर्ण जैव रासायनिक क्रिया प्रकाश संश्लेषण होती है, ठीक है। मतलब कि जो हमारा प्लास्टिड एंड लवक होता है वो प्लांट सेल में, ठीक है, प्लांट सेल में क्या करता है, प्लांट सेल में कोशिका द्रव में पाए जाने वाले गोला या अंडाकार का एक रचना होता है, ठीक है। और इनमें पादप के लिए महत्वपूर्ण रसायनों का निर्माण करता है, मतलब कुछ केमिकल्स का निर्माण करता है जो क्लोरोप्लास्ट, ठीक है, क्लोरोप्लास्ट नमक हरे रंग के लवक में जीव जगत की सबसे महत्वपूर्ण जैव रासायनिक क्रिया प्रकाश संश्लेषण होती है। कहने का यहाँ पर ये तात्पर्य है गाइस कि जो हमारा क्लोरोप्लास्ट होता है, जिसके कारण हमारी पत्तियां हरी होती है एंड वो प्रकाश संश्लेषण में काफ़ी रासायनिक क्रिया करता है, जिसकी वजह से हमें भोजन प्राप्त होता है, ठीक है। तो इसका इस तरीके से यूज़ है। चलिए आगे देखते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं कि जो हमारा लवक होता है, ठीक है, प्लास्टिड होता है, वो हरे हरे रंग को छोड़कर हरे रंग को छोड़कर अन्य रंगों वाले लवक को क्रोमोप्लास्ट कहते हैं, ठीक है। जैसा कि हमारा जो लवक एंड प्लास्टिड होता है वो केवल हरे रंग को छोड़कर अन्य रंगों वाले लवक को क्रोमोप्लास्ट कहते हैं, ठीक है। और उसके साथ इनसे ही फूलों एवं फलों का रंग प्राप्त होता है। रंगीन लवकों को ल्यूकोप्लास्ट कहते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे एक चीज़ समझिएगा कि जो हमारा प्लास्टिड होता है उसके थ्री टाइप्स होते हैं, ठीक है। कौन कौन से होते हैं? एक होता है, हिंदी में मैं आपको पहले बता देती हूँ, एक होता है लवक, ठीक है, मतलब लवक के थ्री टाइप्स होते हैं, वर्णी लवक, आवर्णी लवक और एक होता है हरित लवक। इस तरीके से तीन पार्ट होता है। अभी मैं आपको आगे बताऊंगी उसके पार्ट के बारे में। तो जो यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो हरे रंग को छोड़कर अन्य रंगों वाले लवकों को हम क्रोमोप्लास्ट कहते हैं। क्रोमोप्लास्ट में जो होता है उसमें ग्रीन कलर नहीं होता है, तो ग्रीन कलर को छोड़कर बाकी जितने रंगों वाले लवक को हम क्रोमोप्लास्ट कहते हैं, ठीक है। और आगे कह रहा है कि इनसे ही फूलों फलों का रंग प्राप्त होता है। रंगहीन लवकों को ल्यूकोप्लास्ट कहते हैं, मतलब कि जिसमें बिल्कुल भी कलर नहीं होता उसे हम ल्यूकोप्लास्ट कहते हैं। याद रखिएगा आप, क्रोमोप्लास्ट हमारा इंग्लिश वर्ड है, ठीक है। क्रोलो क्रोमोप्लास्ट में कौन सा कलर नहीं होता, ग्रीन कलर नहीं होता, और ल्यूकोप्लास्ट में क्या होता है, वो रंगहीन होते हैं, ठीक है। जिसका मुख्य कार्य क्या होता है मैं आपको आगे बताती हूँ। जिसका मुख्य कार्य होता है, ठीक है, भोजन संग्रह में मदद करना। क्या होता है, भोजन संग्रह में मदद करना इनका मुख्य कार्य होता है। ये आकृति में अंडाकार, गोलाकार, तंतुनुमा होता है जो पूरे कोशिका द्रव में फैला रहता है और जो दो परतों में घिरा रहता है, ठीक है। और इसके भीतर पाए जाने वाले खाली स्थान को स्ट्रोमा कहते हैं। तो गाइस जो हमारा मेन जो भोजन संग्रह करता है, ठीक है, इसका मुख्य कार्य होता है ल्यूकोप्लास्ट का, जो रंगहीन होता है, ठीक है, जिसमें कोई भी कलर नहीं होती है। इसका मुख्य कार्य क्या होता है, भोजन संग्रह में मदद करना, ठीक है। ये भोजन संग्रह में मदद करते हैं। और जो इनकी आकृति होती है वो अंडाकार, गोलाकार और तंतुनुमा संरचना होती है। और जो पूरे कोशिका द्रव में ये फैले रहते हैं और ये जो दो पार्टों में घिरा भी रहता है, इसके भीतर पाए जाने वाले खाली स्थान जो होते हैं, ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं, स्ट्रोमा कहते हैं, ठीक। क्या बोलते हैं इसे, स्ट्रोमा कहते हैं, जो एक तरल पदार्थ से भरा हुआ रहता है। मतलब कि जो खाली स्थान होता है उसे स्ट्रोमा कहते हैं, और जो तरल पदार्थ से भरा होता है इसे मैट्रिक्स कहते हैं। क्या कहते हैं गाइस, मैट्रिक्स। मैं आपको डायग्राम भी दिखा दे रही हूँ तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। चलिए बात कर लेते हैं। जैसा कि पहले हम आपको मैंने पहले एक चीज़ बता दिया था कि हमारा जो लवक होता है उसके थ्री टाइप्स होते हैं, ठीक है। कौन कौन से होते हैं चलिए देख लेते हैं। वो थ्री टाइप कौन कौन से हैं। हमारा लवक के थ्री टाइप्स, हरित लवक जिसको इंग्लिश में बोलते हैं क्लोरोफिल, आवर्णी लवक जिसको बोलते हैं ल्यूकोसाइट, ठीक है, क्या बोलते हैं, ल्यूकोसाइट, ठीक है, वर्णी लवक, ठीक है, इस तरीके से जिसे हम लोग बोलते हैं क्लोरोसाइट, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे तीन टाइप्स होते हैं, ठीक है, लवक के। तो चलिए जैसे सबसे पहले हम बात करते हैं हरित लवक की, जिसको बोलते हैं क्लोरोप्लास्ट, ठीक है, या हम बोल सकते हैं क्लोरोफिल, ठीक है। ये हरे रंग के होते हैं क्योंकि इनमें पर्णहरित व कैरोटीनाइड वर्णक पाए जाते हैं। ये प्रकाश संश्लेषण के लिए प्रकाशीय ऊर्जा का संचय करते हैं। हमारा क्लोरोफिल जो होता है वो भी एक प्रकार का ऑर्गेनेल्स या कोशिकांग होता है और ये हरे रंग के होते हैं क्योंकि इनमें पर्णहरिम तथा कैरोटीनाइड वर्णक पाए जाते हैं। ठीक है, ये प्रकाश संश्लेषण के लिए प्रकाशीय ऊर्जा का संचय करते हैं। कौन? हरित लवक। ओके गाइस, चलिए आगे देखते हैं। आगे हमारा कह रहा है कि जिसमें भोजन का निर्माण होता है और इसे पादप कोशिका का रसोई घर भी कहते हैं। तो जो हमारा क्लोरोफिल होता है या क्रोमोप्लास्ट होता है उसे पादप कोशिका का रसोई घर भी कहते हैं। ओके गाइस, चलिए आगे बात करते हैं। डायग्राम कुछ हम देख लेते हैं। जैसे कि हमारा डायग्राम कुछ इस तरीके से दिख रहा है। ठीक है, देखिए ये हमारा डायग्राम है। ठीक है, अब हम आपको दिखाते हैं इसमें कुछ चीज़ें। जैसे कि आपको मैंने बताया था कि हमारा स्ट्रोमा, स्ट्रोमा हमारा क्या होता है, जो हमारा को मतलब कि अभी मैंने आपको बताया था, ठीक है, स्ट्रोमा और मैट्रिक्स, तो जो हमारा खाली स्थान बचा हुआ था, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे देखिए, आप ध्यान से देखिए इस डायग्राम को, मैं आपको डायग्राम ध्यान से दिखा दे रही हूँ। जैसे कि आप देख रहे हैं इस डायग्राम को, यहाँ पे कुछ बीच में डिस्टेंस है, हाँ, जहाँ पे देखिए बना हुआ है ऐसे ऐसे करके, तो यहाँ पे जो बीच में डिस्टेंस है उसे हम बोलते हैं स्ट्रोमा। क्या बोलते हैं? स्ट्रोमा। ठीक है, और हमारा मैट्रिक्स क्या होता है, ठीक है, हमारा मैट्रिक्स जो होता है वो कहाँ पे होता है, इसमें फिलहाल मैट्रिक्स नहीं दिया। मैट्रिक्स जो हमारा होता है जो उसके अंदर पाया जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से हमारा स्ट्रोमा और मैट्रिक्स होता है। ठीक है, आगे मैं आपको बताती हूँ नेक्स्ट आपका वर्णी लवक, जिसको बोलते हैं क्लोरोप्लास्ट। ठीक है, तो चलिए बात, ओके, तो ये क्रोमोप्लास्ट क्लोरोप्लास्ट कैसा होता है, ये रंगहीन क्या होता है, ये रंगहीन लवक होते हैं। ये प्रायः लाल, पीले, नारंगी आदि रंग के होते हैं। इनमें केरोटीन, जेंथोफिल आदि वर्णक होते हैं। ये पुष्प, फलभित्ति, बीजावरण में पाए जाते हैं। कौन? वर्णी लवक। वर्णी लवक मतलब क्लोरोप्लास्ट जो होता है वो एक रंगीन लवक होता है जिसमें लाल, पीला, नारंगी आदि रंग होते हैं और इसमें केरोटीन, जेंथोफिल आदि वर्णक होते हैं। ये पुष्प, फलभित्ति, बीजावरण में पाए जाते हैं। ओके, थर्ड हमारा क्या है, चलिए देखते हैं। थर्ड हमारा क्या है, आवरणी। क्या है गाइस? आवरणी। ये क्या करता है, ये पौधों के उन भागों में पाए जाते हैं जहाँ सूर्य का प्रकाश नहीं पहुँचता। मतलब कि पौधे के ऐसे पार्ट में ये पाए जाते हैं जिसमें कि सूर्य का प्रकाश नहीं पहुँचता और इनमें किसी प्रकार का वर्णक भी नहीं होता। ठीक है, तो ये कहाँ पाए जाते हैं? ऐसी जगहों पे, ऐसी जगह प्लांट में पाए जाते हैं जहाँ पे हमारा सूर्य का प्रकाश नहीं पहुँचता है और ठीक है, इसमें कोई भी वर्णक नहीं होता है। ये विभिन्न आकार आकृति के रंगहीन लवक होते हैं। इनमें खाद्य पदार्थों का संचय होता है। और मंड, ठीक है, दूसरी चीज़ मंड लवक के बारे में देख लीजिएगा कुछ। जैसे कि आप जानते हैं कि जो मंड लवक होता है, ठीक है, एक अलग से प्लास्टिड आता है। इनमें मंड के रूप में कार्बोहाइड्रेट का संचय होता है। किसके? कार्बोहाइड्रेट का संचय। और जो प्रोटीन लवक है, ठीक है, लवक हमारे और भी है, प्रोटीन लवक है, इनमें प्रोटीन का संचय होता है। क्या होता है? प्रोटीन का संचय होता है। तो इस तरीके से गाइस हमारा वीडियो आज के लिए फिनिश होता है, ठीक है। तो चलिए मैं आपको नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट टॉपिक पे बताऊंगी। तो ये हमारा हो गया प्लास्टिड मतलब कि लवक के बारे में, जैसे कि आप सभी जानते हैं, ठीक है। प्लास्टिड और लवक के बारे में मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। मैं आपको एक वीडियो क्लोरोफिल मतलब कि क्लोरोफिल या हरित लवक पे बनाकर दूंगी, क्योंकि ये एक प्रकार का ऑर्गेनल्स है और इसके बारे में आपको मैं डीपली बताऊंगी। ओके गाइस, आज के लिए इतना ही। Next video next day.